प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत।
यरीहो दीवारें ऊंचे होवे तो उसकी विशालता भी कुछ नहीं। यरीहो दीवारें ऊंचे होवे तो उसकी विशालता भी कुछ नहीं। एक संग जब हम पुकारे तो मजबूत दीवार गिरेगा पाँवों तले। एक संग जब हम पुकारे तो मजबूत दीवार गिरेगा पाँवों तले। देखता हूँ मैं विश्वास से मेरे आगे लाल सागर दो हो रहा। देखता हूँ मैं विश्वास से मेरे आगे लाल सागर दो हो रहा। अनदेखा कार्य जो आंखों के सामने हो, विश्वास करता हूँ मेरे प्रभु। अनदेखा कार्य जो आंखों के सामने हो, विश्वास करता हूँ मेरे प्रभु।
आज का संदेश प्रभु के दास Joe C Abraham Assam से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर का नाम की महिमा हो। आप सभी को और एक बार शुभ संदेश में हार्दिक स्वागत करता है। आइए आज का मनन के लिए हम लोग पढ़ेंगे पतरस का दूसरा पत्री तीन अध्याय उसका ग्यारह से तेरह पद तक। दूसरा पतरस तीन अध्याय ग्यारह से तेरह तक। जबकि ये सब वस्तुएं इस रीति से पिघलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भक्ति में कैसे मनुष्य होना चाहिए और परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रीति से जोना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघल जाएंगे और आकाश के गण बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगे। पर उसकी प्रतिज्ञा के अनुसार हम एक नए आकाश और नई पृथ्वी की आस देखते हैं जिनमें धार्मिकता वास करेगी। तीन अध्याय शुरुआत से हम लोग देख रहे थे और इधर का विषय है कि अंतिम दिनों के बारे में। पिछले सप्ताह हम लोग प्रभु का दिन के बारे में हम लोग देख रहे थे। प्रभु का दिन आने वाला है और अंतिम दिनों का घटनाओं के बारे में हम लोग देख रहे थे। आज हम लोग जो पढ़ा है तीन का ग्यारह से तेरह पद तक, वहाँ का विषय है हम भविष्य देखते हुए एक जीवन को अभी जीना है। हम विश्वासी लोग इस दुनिया में रहता है, लेकिन हम लोग भविष्य को देखते हुए हम लोग रहने वाला है। इस दुनिया आग के लिए रखे हुए है। ये हम लोग पिछले सप्ताह में देखा था कि ये दुनिया में जो ये दुनिया वो जो है आग से जलने वाला है और ये सब पिघलने वाला है। इसलिए आज का इस दुनिया में हमारा कोई आशा नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है। एक नई आकाश और पृथ्वी आने वाला है और उसके लिए हम लोग बाट जोहता है। वो ऐसा एक दुनिया है जहाँ धार्मिकता वास करता है। वो देखते हुए, हमारा भविष्य को देखते हुए आज हम इस दुनिया में हम लोग रह सकता है। ग्यारह और बारह पद हम लोग पढ़ेंगे, उधर ऐसे लिखा है, जबकि ये सब वस्तुएं इस रीति से पिघलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भक्ति में कैसे मनुष्य होना चाहिए और परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रीति से जोहना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघल जाएगी और आकाश के गण बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगी। भविष्य के बारे में जो जानकारी जो मिलना एक विश्वासी को इस दुनिया में एक पवित्र जीवन जीने के लिए उत्साह देता है, वो बात हम इन पदों में हम लोग देख सकता है। इसलिए हम लोग इधर पढ़ा है, जबकि ये सब वस्तु इस रीति से पिघलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन, पवित्र चाल चलन मतलब हमारा चाल चलन में अलगावट होना चाहिए। जैसा दूसरा लोग चलता है उसी प्रकार हम लोग चलने वाला नहीं है। हम अलग रीति से जो पवित्र चाल चलने वाला लोग होना चाहिए। हमारा चाल चलन पवित्र होना चाहिए। और ये हमें, हमें बताता है कि पाप से अलग होकर और, और संसार से अलग होकर परमेश्वर को प्रसन्न करने वाला एक जीवन, परमेश्वर का इच्छाओं को समझकर परमेश्वर को प्रसन्न कर कर जीने वाला एक जीवन है। भविष्य के बारे में जानने से हमें इस प्रकार एक पवित्र चाल चलन का प्रोत्साहन या उत्साह हमें मिलता है। और इधर पवित्र चाल चलन के साथ में हम लोग देख सकता है भक्ति। भक्ति हमें होना चाहिए। भक्ति या गॉडलीनेस मतलब परमेश्वर जैसा स्वभाव, परमेश्वर का गुण या स्वभाव हमारा जीवन में होना है, वो, वो, वो है गॉडलीनेस या भक्ति। एक अध्याय तीन पद में मैं इसे पढ़ता है, क्योंकि उसकी ईश्वरीय सामर्थ्य ने सब कुछ जो जीवन और भक्ति से संबंध रखता है हमें उसी के पहचान के द्वारा दिया है। और छह पद में मैं इसे पढ़ता है, समझ पर संयम और संयम पर धीरज और धीरज पर भक्ति। हम लोग उस जगह हम लोग सीखने का समय में हम लोग देख रहे थे कि विश्वास के साथ जोड़ने वाला उन बातों में हम लोग भक्ति हम लोग देख सकता है। और भक्ति से संबंध रखने वाला सब कुछ हमें दिया है बोलकर हम लोग देख सकता है। पहला पतरस एक अध्याय पंद्रह और सोलह पद में हम ऐसे पढ़ता है, पर जैसा तुम्हारे बुलाने वाला पवित्र है वैसे ही तुम भी अपने सारे चाल चलन में पवित्र बनो, क्योंकि लिखा है पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूँ। परमेश्वर पवित्र है और इसलिए हमारा बुलाने वाला परमेश्वर पवित्र है, इसलिए हम अपने सारे चाल चलन में पवित्र होकर परमेश्वर को प्रसन्न होने वाला एक जीवन, भक्ति का जीवन हम लोग जीना जरूरी है। और उसके बाद में हम लोग उधर देख सकता है कि बारह पद में आता है, परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रीति से जोहना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए। परमेश्वर का दिन का बाट जोहते हुए हम रहना है और वो दिन आने के लिए हम लोग यत्न करना चाहिए। यत्न करना और उसके लिए यूनानी भाषा में इस्तेमाल किया हुआ शब्द है स्प्यूडोंडस। उसका मतलब है बहुत आग्रहपूर्वक हम उसके लिए इच्छुक बहना है, रहना है, डिसायरिंग एर्नेस्टली। परमेश्वर का दिन देखने के लिए हम लोग ऐसा इच्छुक रहना है। मत्ती सुसमाचार चौबीस अध्याय उसका बयालीस पद में इसे पढ़ता है, इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा प्रभु किस दिन आएगा। और मत्ती पच्चीस का तेरह में पढ़ता है, इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। इसलिए उस दिन के लिए प्रभु का आगमन के लिए हम लोग जागते रहना है। प्रभु यीशु मसीह अपना चेलों को प्रार्थना सिखाने का समय में ऐसा सिखाया था। मत्ती छः का दस में उधर ऐसा है, तेरा राज्य आए। हम हर एक विश्वासी का इच्छा ये होना है प्रभु का राज्य जल्दी आना है, उसके लिए हम लोग इंतजार करना है। और तेरह पद में हम ऐसा पढ़ता है, पर उसकी प्रतिज्ञा के अनुसार हम एक नए आकाश और नई पृथ्वी की आस देखते हैं जिनमें धार्मिकता वास करेंगे। हम लोग एक नए आकाश और नई पृथ्वी का इंतजार करता है। अभी का आकाश और अभी का पृथ्वी का नाश के लिए हम लोग इंतजार नहीं करता है, लेकिन हमारा इंतजार है कि नया आकाश और नया पृथ्वी के लिए। और क्यों हम इतना हम लोग इच्छा पूर्वक हम उस पर इंतजार करते हैं, इसका, इसका कारण है कि वो नया आकाश और नया पृथ्वी है और उधर धार्मिकता वास करेंगे। हम लोग को मालूम है अभी का इस दुनिया में अधार्मिकता वास करता है। सीधे लोगों को इस दुनिया में रहने के लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि हर जगह में हम लोग उस अधार्मिकता को हम लोग देख सकता है। लेकिन जो आने वाला नया जो दुनिया है और उधर पूरा धार्मिकता उसमें वास करता है, अन्याय से कोई बात नहीं होता है। इसलिए भविष्य के बारे में, भविष्य में होने के बारे में हम लोग ज़रूर हम लोग समझना है। और क्यों समझना है? क्योंकि हमें एक भक्ति का जीवन जीने के लिए वो प्रोत्साहन देता है, हमें उत्साह देता है। बाइबल का कोई शिक्षा ऐसा नहीं है सिर्फ हमारा दिमाग में रहने के लिए। हर एक शिक्षा जो है हमारा जीवन के साथ संबंध रहता है। भविष्य के बारे में भी हम लोग इसलिए जानना है कि अभी का जीवन में हम लोग भविष्य को देखते हुए एक पवित्र जीवन और एक भक्ति का जीवन हम लोग जिए और परमेश्वर को प्रसन्न करते हुए एक जीवन हम लोग जिए। और उसके लिए परमेश्वर हम सभी को सहायता करे और भविष्य को देखते हुए एक जीवन जीने के लिए प्रभु हम सबको सहायता करे। परमेश्वर का नाम की महिमा हो।